आप सभी को मेरा नमस्कार। भाद्र मास की कृष्ण पक्ष की चौथ को बहुला चौथ के नाम से जाना जाता है। इस दिन गाय और बछड़े की पूजा की जाती है। बहुला चौथ के दिन व्रत रखने से सुख, समृद्धि, धन, ऐश्वर्य व संतान का सुख मिलता है। इस दिन भगवान गणेश की पूजा का भी विशेष महत्व है। आइए जानते हैं बहुला व्रत की विधि। इस दिन सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान के बाद साफ कपड़े पहनने चाहिए। इस दिन महिलाएं निराहार व्रत रखती हैं। शाम के समय गाय और बछड़े की पूजा की जाती है। शाम को पूजा के लिए कई तरह के पकवान बनाए जाते हैं, जिन्हें बहुला को अर्पित किया जाता है। इस भोग को बाद में गाय और बछड़े को खिला दिया जाता है। आइए अब शुरू करते हैं बहुला चौथ की कथा। द्वापर युग में जब भगवान विष्णु का कृष्णावतार हुआ था, तब इनकी लीला में शामिल होने के लिए देवी देवताओं ने भी गोप गोपियों का रूप लेकर अवतार लिया। कामधेनु गाय के मन में भी भगवान कृष्ण की सेवा करने का विचार आया और अपने अंश से बहुला नाम की गाय बनकर नंद बाबा की गौशाला में आ गई। बहुला का एक बछड़ा भी था। जब बहुला चरने के लिए जाती तब वो उसको बहुत याद करता था। भगवान श्री कृष्ण का बहुला गाय से बड़ा प्रेम था। वे हमेशा उसके साथ समय बिताया करते थे। एक बार श्री कृष्ण के मन में बहुला की परीक्षा लेने का विचार आया। जब बहुला वन में चर रही थी, चरते चरते वह बहुत आगे निकल गई और एक शेर के पास जा पहुंची। मौत बनकर सामने खड़े शेर को देखकर बहुला भयभीत हो गई, लेकिन हिम्मत करके वह शेर से बोली, हे वनराज, मेरा बछड़ा भूखा है। बछड़े को दूध पिलाकर मैं आपका आहार बनने वापस आ जाऊंगी। शेर ने कहा कि सामने आए हुए आहार को मैं कैसे जाने दूं? अगर तुम वापस नहीं आई तो मैं भूखा रह जाऊंगा। बहुला ने सत्य और धर्म की शपथ लेकर कहा कि मैं अवश्य वापस आऊंगी। बहुला की शपथ से प्रभावित होकर शेर बने हुए श्री कृष्ण ने बहुला को जाने दिया। बहुला अपने बछड़े को दूध पिलाकर वापस आ गई। शेर उसे देखकर हैरान हो गया। बहुला की सत्यनिष्ठा को देखकर श्री कृष्ण भगवान अत्यंत प्रसन्न हुए और अपने वास्तविक स्वरूप में आकर बोले, बहुला, तुम परीक्षा में सफल हुई। अब से भाद्र मास की चतुर्थी के दिन गौ माता के रूप में तुम्हारी पूजा होगी। तुम्हारी पूजा करने वाले को सुख, समृद्धि, धन, ऐश्वर्य और संतान का सुख मिलेगा। कथा समाप्त। कहानी सुनने वालों का भी भला और सुनाने वालों का भी भला। जय श्री कृष्ण।